एक ऐसी सची घटना जिसे देख वहाँ खाड़े लोगों की आखे फटी की फटी रहे गई फिर जो हुआ उसे सुनकर आपके भी हुशुर जाएंगे हर हर महादेव नमस्कार दोस्तों हमारे यूटूब चैनल में आप सभी का हाल देख स्वागत है दोस्तों आज हम आपको भगवान शिव के चमतकार की एक ऐसी सची घटना सुनाने जा रही है जिसे सुनकर आपकी भी रूकाब जाएगी दरसल दोस्तों हम बात कर रही हैं बिहार के बैजनातपूर के रहने वाले रोशन जाकी चिन्हें हमारे साथ महादेव के चमतकार की ये सची घटना शियर की और बताया ये कैसे सोयम नाग देवता ने उनकी चान बचाई दोस्तों रोशन जी बताते हैं कि वह काफी समय से हमारे चैनल से जुड़े हैं और इस बार उन्होंने सोचा कि क्यों ना उनके साथ हुई इस घटना को हमारे चैनल के माध्यम से वहे आप सभी लोगों के साथ साजा किया जाए। इसी कारण उन्होंने यह सची घटना हमारे साथ साजा की है। रोशन जी बताते हैं कि वे भगवान शिव के बहुत ही बड़े भगते हैं और उनके काउं के आसपास बहुत ही महादेव के प्राचीन मंदिर भिस्तापित हैं। जहां वे हरोज भगवान शिव को चलब शेक करने जाते हैं और शिव मंत्रों का जाब भी करते हैं। बात है अगस्त दो हजार आट की जब कोशी नदी का जल स्थर काफी बढ़ चुका था जिसके कारण बिहार के ज्यादर इलाकों में बाड आ गई थी और हमारा भी आदे से ज्यादा जिला एक बाड की चपेट में आ गया था बाड इतनी खतरनाक थी कि किसी ने अंदाजा भी नहीं लगाया और इस बाड के कारण भगवान शिव का वह प्राचीन मंदिर भी बहने लगा फिर जो हुआ वह देखकर सभी लोग वहां खड़े हैरान रहे गए दोस्तों हुआ यो कि उस दिन जब बाड में भगवान शिव का वह प्राचीन मंदिर बहने लगा और धीरे धीरे करके उसमें विद्दमान प्राचीन शिवलिंग भी पानी के उस तेज धारा में बहने लगा तब ही अचाना के ऐसा नजारा हुआ जिसे देख खुच पल के लिए मानों उनकी आँखे फटी की फटी रह गई पानी के उस तेज बहाव में अचाना के बहुत ही पड़ा साप आकर उस शिवलिंग के उपर आकर बैट गया जिसकारण वह शिवलिंग पानी के उस बहाव को आसानी से छील लेता है और इस जखा आकर स्थित हो जाता है है जानी तो हमें तब हुई जब बार को करीबन एक हफते से ज्यादा हो गया था वहनाग उस शिवलिंग की तब तक रक्षा करता रहा जब तक कोशी नदी में बार के स्थिती सामाने नहीं हुई और उसके बाद वहनाग हमीशा के लिए अद्रिश्य हो गया और कभी दोबार नहीं दिखा अगर उस दिन वहनाग शिवलिंग के उपर आकर नहीं बैठता तो शायद उस पाड में हम महादेव के इस प्राचीन शिवलिंग को भी खो देते हम समझ गए थे कि ये कोई और नहीं बलकि सोयम महादेव के सेवक वासुकी थे जिनोंने सोयम आकर भगवान श सब्सक्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा शियर आवश्य करें मिलेंग अगली बार एक नहीं खास वीडियो के साथ अब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद